Welcome to pure cooking. इस वीडियो में मैं maat ki bhaji ki dal की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि बहुत मज़ेदार बनती है और गर्मा गर्म चावलों और पापड़ के साथ में तो बहुत टेस्टी लगती है और बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने ये maat ki bhaji ली है, 5 bunch है ये। ये देखिए, ये होती है maat ki bhaji. इसे मैंने अच्छे से तोड़ के धो लिया था और कट करके इसको हम तैयार कर लेंगे। तो ये है maat ki bhaji. इसकी एक सूखी दाल भी बनती है, अगर आप वो देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, इंशाल्लाह मैं उसकी रेसिपी भी शेयर करूंगी। ये दाल बनाने के लिए मैंने यहाँ पे तुअर की दाल भिगा ली थी 400 ग्राम, और इसको आधे घंटे के लिए भिगाने के बाद में मैंने कुकर में ऐड कर दिया है। अब हम इसमें ये जो maat ki bhaji हमने तोड़ के रखी है वो ऐड कर देंगे। साथ में ऐड करेंगे 3 टमाटर, जिसे मैंने 4 टुकड़ों में कट कर लिया है, और एक है प्याज छोटी, और वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे, और 3-4 हरी मिर्ची ले लेंगे और इस तरह से साबित ही ऐड कर देंगे। साथ में ऐड करेंगे 2 टीस्पून Ginger garlic paste, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और 2 टीस्पून Red chilli powder. सारी चीज़ें हमने सिर्फ एक के ऊपर एक इस तरह से स्टैक करनी है, आपने इसको मिक्स नहीं करना है। इस तरह से स्टैक करके पकाएंगे तो सारी चीज़ें अच्छे से गल जाएगी बहुत ही जल्दी। अब हम इसको लिड को लगा देंगे और 5-6 विजिल होने तक पका देंगे, और जैसे ही प्रेशर रिलीज़ होता है इसे खोल के अच्छे से इस तरह से मैश कर देंगे। तो साथ साथ में आप भाजी और टमाटरों को भी दाल के साथ में इस तरह से मैश कर लीजिए। अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक। दाल गलाते वक्त हमने नमक नहीं ऐड किया था। अब दाल में अच्छे से इसे मिक्स करेंगे और साथ में पानी ऐड करेंगे। और जो ये दाल होती है वो गाढ़ी गाढ़ी होती है, तो इसके लिए मैंने इसमें सिर्फ 2 कप के जितना ही पानी डाला है। तो अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और अच्छे से 2 से 3 बॉयल आने तक हाई फ्लेम पर पका लेंगे। और इसमें थोड़ा सा Curry leaves भी ऐड कर देंगे। जैसे ही इसमें इस तरह से बघार आने लगेगा, स्टोव की फ्लेम बंद कर देंगे और अब हम दाल को बघार लेंगे। तो देखिए दाल में बॉईल आ गया है, इसे साइड में रख देंगे। बघार करने के लिए मैंने यहाँ पे हाफ कप Oil गरम किया है। इसमें ऐड करेंगे ज़ीरा, थोड़ा सा राई, गार्लिक यानी कि लहसुन और 2 ड्राई Red chillies और थोड़ा सा Curry leaves. अब देखिए बहुत ही अच्छे से क्रैकल हो गया है बघार। अब स्टोव की फ्लेम बंद कर देंगे और दाल में ऐड कर देंगे। तो बहुत ही मज़ेदार फ्लेवरफुल ये दाल बनकर तैयार होती है। जो लोग भाजी नहीं खाते हैं माट की, इसे ज़रूर ट्राई करके देखिए, आपको पसंद आने वाली है और ये दाल, और आप बार-बार पकाकर खाने वाले हैं, इतनी मज़ेदार ये दाल बनती है। तो रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करिए, वीडियो को शेयर कीजिए अपने ऐसे फैमिली और फ्रेंड्स से जिनको आप दाल की रेसिपी अच्छी लगती है, और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Pure Cooking को ऐसे ही यूज़फुल वीडियोज़ के लिए। Thanks for watching.